Hello and welcome to the studio traders. Canara bank को आज के दिन हम ट्रेड करें एंड इस स्टॉक को जो हमने सिलेक्ट किया था आज के दिन, अभी उसके ऊपर डिस्कशन करेंगे कि कहाँ से हमने इस स्टॉक को सिलेक्ट किया और किन लेवल से आज के दिन हमने इसको ट्रेड किया था, क्या रीज़न था ट्रेड करने का। इसके अंदर हमने जो अपनी पोजीशन बनाई थी 190.15 पर हमने इसके अंदर शॉर्ट सेलिंग की थी एंड स्टॉप लॉस जो रखे थे 190.85 के हमारे स्टॉप लॉसेस थे। टारगेट्स ज़्यादा थे 185.50 के, क्योंकि मार्केट पूरी तरह से साइडवेज थी, इस वजह से हमको टारगेट्स मिले नहीं। हालांकि ट्रेड एग्जीक्यूट करने के बाद में मूव हुआ है बट एक्सपेक्टेशन के अकॉर्डिंग वो स्टॉक मूव नहीं हुआ। ये देखिए, इसके बाद से प्राइस ने एक मूवमेंट हम लोगों को शो किया था, एक रिट्रेसमेंट, और वहाँ से प्राइस लगातार गिर रहा है। बट हाँ, इसके अंदर जो टारगेट बुकिंग थी हमारी 185.50 पर हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि अगर प्राइस यहाँ तक गिरता है तो एक अच्छा मूव हमें देखने को मिल जाएगा, बट कोई बात नहीं। हालांकि प्राइस गिरा है और एंट्री लेने के बाद में ये हमारे स्टॉप लॉस के पास तक नहीं गया। यहाँ पर ट्रेड बुक अपनी ओपन कर लेते हैं। परफेक्ट, तो यहाँ पर सबसे पहले अपनी पोजीशन बुक ओपन करते हैं। ओवरऑल यहाँ पर आप देख सकते हैं 4000 क्वांटिटीज को हमने शॉर्ट किया था, 190.16 पर हमको हमारे ऑर्डर्स मिले थे एंड इस वक्त का जो अपना प्रॉफिट चल रहा है 5800 के अराउंड हम प्रॉफिट के अंदर बने हुए अपने एंड 7000 के अबव हमारा प्रॉफिट लगभग लगभग रन हो रहा था। यहाँ पर एक बार पेज को रिफ्रेश कर लेते हैं। इसके अंदर जो हमने स्टॉप लॉस लगाया था, सो स्टॉप लॉस के लिए ऑर्डर बुक ओपन करते हैं। स्टॉप लॉस मेरा लगा हुआ है 190.85 पर हमारा स्टॉप लॉस है। 4000 क्वांटिटीज एक्चुअली हमें यहाँ पर पुटअप करनी थी बट 10 की वजह से यहाँ पर <laughs> 400 क्वांटिटीज ही मिली और दोबारा में जब हमने प्राइस अपना ट्रेड एग्जीक्यूट किया तो 3600 क्वांटिटीज को फिर से हमने एग्जीक्यूट किया। तो ओवरऑल जो हमको हमारा आज का प्राइस मिला, एक एवरेज प्राइस मिला सेलिंग का, वो 190.15 का था एंड स्टॉप लॉस 190.85 के लगे हुए हैं। एक बार पेज को रिफ्रेश कर लेते हैं। सो पोजीशन बुक ओपन करते हैं। पोजीशन बुक 5600 के अराउंड हम इसके अंदर बने हुए हैं। ये तो बात हुई हमारे प्रॉफिट्स की जो चल रहे हैं एंड 190.15 ये अपना एंट्री एंड स्टॉप लॉस और टारगेट पॉइंट है। देखिए अब डिस्कस कर लेते हैं कि इस स्टॉक को हमने सेलेक्ट कैसे किया। हमने आपको बता रखा है कि फटाफट स्टॉक स्क्रीनर एक बहुत अच्छा माध्यम है जहां से हम अपने लिए स्टॉक्स को पुटअप कर सकते हैं। ये जितने भी स्टॉक्स मेरे पास निकल करके आए थे, इसमें से सबसे अच्छा जो सेटअप हमको बना करके दे रहा था वो केनरा बैंक दे रहा था। हमने आपसे कहा था कि कभी भी आपको कोई ट्रेड अगर फटाफट स्टॉक स्क्रीनर से ट्रेड करना है, कोशिश करिए कि ए सेगमेंट का स्टॉक अगर आपके हाथ लगता है तो बहुत अच्छी बात है। केनरा बैंक ए सेगमेंट का स्टॉक है एंड इसको हमने सेलेक्ट किया। अभी सेलेक्ट करने के बाद में किस तरह के प्राइस एक्शन इसके अंदर बन रहे थे, देखिए जैसे इसको आप डे टाइम फ्रेम पर लगा दो, कुछ नहीं करना है, या डे टाइम फ्रेम के अलावा ये तो चलिए ठीक है एक सपोर्ट पॉइंट है। अगर हमें हायर टाइम फ्रेम नहीं भी देखना तो आप 5 मिनट देख लो। 5 मिनट में इसने क्या किया है। जब हमने अपनी एंट्री ली है, यानी कि एक बजकर पंद्रह मिनट के बाद इसको हाइड कर दीजिए। एक बजकर पंद्रह मिनट के पहले का चार्ट देखिए, हम अगर volume ऑन करते हैं तो देखिए यहाँ पर ये volume 792.978 के के अराउंड यहाँ पर volume जनरेट की थी।
और ये जो volume है ये काफ़ी दिन के बाद इतनी ज़्यादा volume आप केनरा बैंक के अंदर देख रहे होगे। अब इतनी ज़्यादा volume आ जाने के बाद में एक स्ट्रक्चर देखिए। अब जैसे कि फर्स्ट वाली कैंडल हमारी 915 की कैंडल है और ये एक सपोर्ट पॉइंट, क्यों? क्योंकि ये एक वो कैंडल है जिसके बाद में बाकी के सभी प्राइस एक्शंस हुए हैं। अब अगर हमें इस तरह से किसी स्टॉक को ट्रेड करना है, यहाँ यहाँ पर सिर्फ प्राइस इंपॉर्टेंट नहीं है, जिस प्राइस के अंदर volume मेरी जनरेट हुई एक्चुअली वो कैंडल एक सिग्निफिकेंट कैंडल बन जाती है, वो एक इंपॉर्टेंट कैंडल बन जाती है। माना ही जाता है कि प्राइस अगर अपनी इस वाली रेंज को डाउन साइड की तरफ ब्रेकआउट करके एक अच्छे कंफर्मेशन हमें देता है, स्टॉप लॉस की फॉर्मेशन अगर हमारे पास एक कन्विक्शन के साथ बन जाती है तो ये ट्रेड हम एग्जीक्यूट कर सकते हैं। क्योंकि प्राइस 915 की इस कैंडल को, इस सपोर्ट पॉइंट को लोअर टाइम फ्रेम पर ही नहीं, हमने हायर टाइम फ्रेम पर भी इसके अंदर अपना सपोर्ट डिफाइन किया है। बट क्योंकि ये जो स्ट्रक्चर बना है लोअर टाइम फ्रेम के अंदर ज़्यादा अच्छा वर्क करता है, सिर्फ केनरा बैंक को नहीं किसी भी स्टॉक को आप देख लो, volume ज़्यादा जनरेट हुई और प्राइस किसी एक इंपॉर्टेंट कैंडल के अंदर रन कर रहा है और बाकी आगे की वॉल्यूम्स इसके अंदर जनरेट हो रही हैं, वॉल्यूम्स इंक्रीज हो रही हैं अगर, तो माना ही जाता है कि ये एक कैंडल जो अपने अंदर पावर्स को थोड़ा सा ऑब्जर्व कर रही है। अगर इसके ब्रेकआउट हमें मिल जाते हैं हमारे डायरेक्शन की तरफ, जिस तरफ हमने अपना trend कंफर्म किया है, तो एक अच्छा मूव हमें देखने को मिलेगा। अब ये एक इंपॉर्टेंट कैंडल हो गई और इसके बाद में यहाँ पर हमारे लिए एक अच्छा खासा प्राइस एक्शंस मार्केट क्रिएट कर रही है, हमें शो कर रही है। हम क्या कर सकते हैं, वेट करेंगे। प्राइस जैसे ही हमारा हमारे इस लेवल के नीचे ब्रेकडाउन देगा, यहाँ पर एक स्टॉप लॉस लगा करके जो भी मेरा स्विंग होगा या स्टॉप लॉस के आपके जो भी कंफर्मेशन है, जो भी फॉर्मेशन आप वहाँ पर उसको लगाओगे स्टॉप लॉस के साथ में, तब आप यहाँ पर अपना ट्रेड एग्जीक्यूट करोगे। तो इस तरह से हमने वहाँ पर अपनी क्वांटिटीज निकाली और इस एक कैंडल के नीचे प्राइस को ट्रेड किया शॉर्ट साइड की तरफ। हालांकि ट्रेड करने के बाद में इस स्टॉक ने मूव अच्छा दिया। देखिए ये 915 की कैंडल है, 915 की ये वाली कैंडल और इसके अंदर वॉल्यूम्स देखिए, इस 915 की कैंडल के अंदर कितनी ज़्यादा volume आई है और फिर प्राइस हमारा हमारे इस लेवल के नीचे आकर के सपोर्ट लेने लगा। देख रहे हैं, इस लाइन को थोड़ा सा हाईलाइट करके डार्क कर देते हैं। ये देखिए, इस रेड वाली लाइन के ऊपर फोकस कीजिए। इसके नीचे तो ये आ रहा था, बट क्या हो रहा है देखिए, एक लो लगाया, फिर अगेन ये अप साइड में चला गया, फिर से लो लगाया, फिर अप साइड, फिर से लो, फिर अप साइड। मतलब कि प्राइस अपने सपोर्ट्स को प्रोटेक्ट करने की कोशिश कर रहा है। यहाँ से जैसे ही प्राइस ने अपना सपोर्ट तोड़ा, मतलब कि को ब्रेक कर दिया, हमने यहाँ पर अपना ट्रेड एग्जीक्यूट कर दिया स्विंग हाई के पास में, और जो स्टॉप लॉस है 190.85 के हमारे स्टॉप लॉसेस थे। यहाँ पर हमने अपना स्टॉप लॉस किया और एंट्री आपको मालूम ही है। सो ओवरऑल ये अपना ट्रेड का सेटअप था आज के दिन जो हमने केनरा बैंक के अंदर फॉलो किया है। बाकी डे टाइम फ्रेम पर, अब डे टाइम फ्रेम पर जैसे प्राइस हमारा इस एक कैंडल के नीचे निकल रहा है, एक मूवमेंट, यहीं से अप साइड का मूवमेंट, फिर से प्राइस रुक रहा है, डाउन साइड का मूवमेंट, और जस्ट लो से फिर से प्राइस में अप साइड का मूवमेंट। आज भी स्टॉक जो हमको मिला हमारी इस एक इंपॉर्टेंट कैंडल और लेवल के नीचे मिला। हायर टाइम फ्रेम पर हम क्या देख रहे हैं, सिर्फ हमने इसके अंदर हायर टाइम फ्रेम के कंफर्मेशंस नहीं लिए और सिर्फ लोअर टाइम फ्रेम के कंफर्मेशंस नहीं लिए। हर बार हम आपसे बोलते हैं कोई भी ट्रेड आपको एग्जीक्यूट करना हो, छोटे से छोटा भी ट्रेड अगर एग्जीक्यूट करना है ना, अपने सिस्टम को मजबूत कर लो, जिससे कि ट्रेड एग्जीक्यूट करने में थोड़ा बहुत कॉन्फिडेंस बना रहे, जिससे कि आप अपने ट्रेड को होल्ड कर पाओ। ऐसा नहीं ट्रेड एग्जीक्यूट करते आप अंदर ही अंदर घबरा रहे हैं, हमने किया है ये सही है कि हमने जहाँ पर स्टॉप लॉस लगाया वो सही है या नहीं है। ट्रेड एग्जीक्यूट करने से पहले ये सब सोच लीजिए, जितना कुछ सोचना है, नहीं करना है ये भी सोच लीजिएगा ट्रेड एग्जीक्यूट करने से पहले, नहीं करना तो फिर नहीं करना। ट्रेड एग्जीक्यूट करने के बाद में कुछ नहीं, अगर प्रोफेशनलिज्म एक तरह से आप देखना चाहते हो मार्केट के अंदर, ट्रेड एग्जीक्यूट कर लिया, होल्ड करिए उसको, या तो स्टॉप लॉस जाएगा या टारगेट मिलेगा, जो आपने किया है वो सही है। ट्रेड एग्जीक्यूट करने के बाद में कोई फ़ायदा थोड़ी ना उसका, आप डरोगे तो डर की वजह से क्या होगा, या तो स्टॉप लॉस देने से पहले निकल जाओगे या फिर प्रॉफिट बुकिंग के पहले निकल जाओगे। चल रहा है, ठीक है, हमने गलत किया, हम स्टॉप लॉस देने को तैयार हैं। स्टॉप लॉस देने को भी क्यों तैयार हैं, क्योंकि उस स्टॉप लॉस को जो हमने लगाया अपने मनी मैनेजमेंट के अकॉर्डिंग लगाया है। प्राइस का मूवमेंट डाउन साइड की तरफ देख रहा है, देखिए फिर से इसने स्विंग तोड़ दिए हैं एंड इस वक्त का प्रॉफिट 6400 के अराउंड अपना रन हो रहा है। एक काम करते हैं, क्योंकि अब यहाँ से निकलने का टाइम हो चुका है और तीन, तीन बजे की कैंडल फॉर्म हो रही है और इस कैंडल के बनने में भी एक मिनट पैंतीस सेकंड का वक्त बचा हुआ है। तो ओवरऑल ये अपना सेटअप है, बहुत सिंपल, बहुत क्लियर कट सेटअप है। आज हमने किसी भी स्टॉक को मॉर्निंग में अपने ग्रुप में शेयर नहीं किया था, क्योंकि पूरी तरह से निफ्टी भी अगर आप देखोगे तो एक साइडवे मूव भी दिखाया निफ्टी ने। देखिए यहाँ पर जैसे निफ्टी को ओपन कर लेते हैं, साइडवेज था क्योंकि पिछले दो दिन से मार्केट हमको थोड़ा बहुत साइडवे मूव भी दिखा रही है और आज भी देखिए प्राइस 915 के हाइज और लोज को ब्रेक ही नहीं कर रहा है, ये देखिए, है ना। तो एक तरह से साइडवे मूव, अब जाकर के प्राइस वापस अपने सपोर्ट पर आया और कोई ज़रूरी नहीं कि यहाँ से प्राइस नीचे चला जाएगा, यहाँ से ये साइडवे भी हो सकता है यही, या फिर यही कैंडल रिजेक्ट हो सकती है अपसाइड की तरफ। चलिए अभी <laughs> देख लेते हैं इसके अंदर क्या होता है, बट चांस कम है कि प्राइस अपना लेवल ब्रेक करे क्योंकि समय भी नहीं है एंड मूव यही है कि थोड़े बहुत रिट्रेस ही हो सकता है यहाँ से, जो हमको लगता है। तो अब कैनरा बैंक में भी देखिए रिजेक्शन यहाँ से <laughs> शो कर दिया है, समय भी हो चुका है। सो अब हमारा मानना ऐसा है कि हमें यहाँ सब निकलना चाहिए क्योंकि एक साइड मूव के बाद में थोड़ा बहुत प्राइस ने मूवमेंट हमें दिखा दिया है, जो भी मिल रहा है लेकर के निकलते हैं चुपचाप, <laughs> नेक्स्ट टाइम ट्राई करेंगे। ओके, तो प्रॉफिट इस वक्त के कितने हैं लीजिए, अभी सेवन थाउजेंड पर थे, अभी फाइव थाउजेंड लीजिए, फाइव थाउजेंड सिक्स हंड्रेड पर आ चुके हैं। साइड वे है, कुछ नहीं कर सकते आपको बड़े प्रॉफिट, छोटे प्रॉफिट या फिर साइड वे मार्केट, सारी मार्केट को आपको देखना होगा, मार्केट में काम करो तो ठीक है, जितना मिल रहा है हम चुपचाप यहाँ से लेकर के निकलेंगे। 188.50 यहीं पर निकल चलते हैं, 188.50। तो एक काम करते हैं ना, सबसे पहले यहाँ पर हम लोग आकर के अपने स्टॉप लॉस ऑर्डर कैंसिल करेंगे, stop loss cancel and position book, यहाँ पर एक ऑर्डर लगा देते हैं, कितना 188.50, ठीक है, 188.50 सही है। Square of N S C one eighty eight four five nine five zero, perfect, enter. <laughs> लीजिए सारे ऑर्डर अपने निकल चुके हैं। तो कितना है 6622 ओवरऑल आज का अपना प्रॉफिट। तो एक अच्छी अपॉर्चुनिटी हम फाइंड करेंगे और अगर आपने मेरा TELEGRAM CHANNEL ज्वाइन नहीं किया तो आप ज्वाइन कर सकते हो। कोई भी स्टॉक जिस दिन हमें अच्छी मार्केट लगती है या हमें लगता है कि इस स्टॉक को दे देना चाहिए स्टडी के पर्पज़ से भी और ट्रेड करने के पर्पज़ से भी, ये स्टॉक आज के दिन सही रह सकते हो, तो उस स्टॉक को हम अपने ग्रुप में शेयर कर देते हैं। निफ्टी के लेवल आपको रोज़ के रोज़ हम शेयर कर देते हैं, आप निफ्टी के लेवल देख सकते हो। बाकी कभी अच्छे स्टॉक्स अगर हमारे पास हुए तो वो हम शेयर कर देते हैं, उसको आप एनालाइज करके खुद ट्रेड कर सकते हो।
ऐसा नहीं है कि अगर हम कोई स्टॉक दे रहे हैं तो बहुत बड़ा उसके अंदर जादू कुछ मैजिक होने वाला है। हाँ ये है मोमेंटम की एक्सपेक्टेशन थोड़ी सी ज़्यादा होती है या मूवमेंट आपको देखने को मिल सकते हैं। TELEGRAM CHANNEL का लिंक डिस्क्रिप्शन में आप उसको ज्वाइन कर सकते हो। और अब हम लोग मिलेंगे अपने नेक्स्ट trading सेशन में, यानी कि कल। तब तक के लिए thank you, good bye and we will meet again.